हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2022 प्रारंभिक परीक्षा के बारे में, ठीक है। और विशेषतः हम बात करने वाले हैं आज NCERT बुक्स के बारे में कि जो NCERT की किताबें हैं वो आपको पढ़नी चाहिए या फिर नहीं पढ़नी चाहिए। क्या उनको बिना पढ़े आपका काम चल सकता है या फिर वो कंपलसरी हैं, या मार्केट में कुछ और भी NCERT किताबें मॉडिफाइड आ रही हैं, लोग कह रहे हैं NCERT बेस्ड है, NCERT का सार है, उसको पढ़ लो, तो क्या उससे काम चल सकता है? तो इन्हीं सब बिंदुओं पर बात करेंगे। और एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन आप लोगों में ये रहता है कि हम ओल्ड NCERT पढ़ें या फिर न्यू NCERT पढ़ें, तो ओल्ड और न्यू में क्या अंतर है, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। एक बात ये भी आती है कि जो साइंस के विद्यार्थी हैं वो किस क्लास तक की NCERT पढ़ें, और जो आर्ट के विद्यार्थी, सपोज किसी ने बीए किया हुआ है तो वो कौन सी पढ़ें, किसी ने बीएससी किया है, कॉमर्स किया है, मैनेजमेंट किया है, तो वो लोग कौन सी NCERT किताबें पढ़ें और किस क्लास तक की पढ़ें। हाँ, और मेन तरीका क्या है पढ़ने का, मतलब कि कैसे हम पढ़ें, चूँकि NCERT तो बहुत ज़्यादा किताबें हो जाएंगी, ठीक है, तो उनको कैसे हम आ, सही तरीके से पढ़ पाएँ, उनको याद कर पाएँ और उनसे हम अपना कैसे निष्कर्ष निकाल पाएँ, कुछ सार कैसे निकाल पाएँ या NCERT से नोट्स कैसे बना पाएँ, तो इन सारी बातों पर हम लोग बात करेंगे। और जो भी आपके डाउट हैं, कन्फ्यूजन है, हमें लगता है कि आज सारे दूर हो जाने वाले हैं, ठीक है। चलिए फिर शुरुआत करते हैं NCERT के बारे में कि NCERT को कैसे पढ़ा जाए। उसके उससे पहले हमारे यहाँ रो ए आर ओ 2022 के लिए, UPPCS 2022 और ro aro 2021 में मेंस के लिए बैच अलग अलग चल रहे हैं, तो उसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको पूरा कंप्लीट स्टडी मटेरियल, सारी चीज़ें दी जाएंगी, पूरा जीएस का, हिंदी का, current affairs, यूपी स्पेशल, जनगणना, बजट, जीएस में आपके सारे सब्जेक्ट होंगे, history, geography, polity, economics, science, environment, UP special, सारी चीज़ें, ठीक है। पूरे साल भर का current affairs दिया जाता है, वीकली और मंथली, ठीक। इस नंबर पर 6393350769, इस पर आप जा कर के कॉल करके या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से आप लोग संपर्क करके और नोट्स वगैरह प्राप्त कर सकते हैं, चाहे वो जीएस के हो या फिर वो हिंदी के हो, ठीक है। चलिए, तो सबसे बड़ी बात देखिए ये है कि पहले तो हमने दो कैटेगरी आप रख दी हैं, एक साइंस वालों को अलग कर दिया है और आर्ट वालों को अलग कर दिया है, ठीक है। देखिए साइंस वाला विद्यार्थी क्या होता है, शुरू से वो साइंस पढ़ता आ रहा है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ ये सब पढ़ रहा है। उसका मतलब जो सामाजिक चीज़ें हैं या जो मतलब जैसे सामाजिक विज्ञान के विषय हैं, इतिहास है, भूगोल है, नागरिक शास्त्र है जो पहले चलता था, ठीक है, वही बाद में पॉलिटी बन जाती है, तो इन विषयों से मतलब कोई लेना देना नहीं होता है, मतलब बहुत ज़्यादा अटैचमेंट नहीं रहता है। तो इसलिए जो साइंस के विद्यार्थी हैं, जो साइंस ग्रेजुएट हैं या जिनका बैकग्राउंड, जिनकी पृष्ठभूमि साइंस रही है, तो वो कृपया करके कक्षा छः से लेकर के और कक्षा बारह तक की सभी विषयों की NCERT ज़रूर पढ़ें, ऑल सब्जेक्ट, ठीक है, सारे विषय, भले ही वो साइंस के विद्यार्थी, लेकिन वो एक बार साइंस की NCERT भी पढ़ लें, क्योंकि उन्होंने अपने एकेडमिक के दौरान हो सकता कि NCERT ना पढ़ी हो। अगर पढ़ी है तो अच्छी बात है, ना पढ़ी हो तो वो ज़रूर पढ़ लें, ठीक है। और उसमें आपकी हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, लोकतंत्र की, मतलब जितनी भी किताब अर्थव्यवस्था की सारी किताबें आपको पढ़नी, कक्षा छः से लेकर के, यानी कि यहाँ पर वही मैथ और मैथ वगैरह जो रीजनिंग वाले विषय उनको आप छोड़ दीजिए, बाकी जो भी ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट हैं, ठीक है, वो आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। और जो आर्ट ग्रेजुएट है कि बी ए एम ए किया हुआ है, ठीक है, जिनका इतिहास भूगोल ये सब रहा है, सामाजिक विज्ञान रहा है, ठीक है, समाजशास्त्र रहा है, तो वो लोग चाहें तो कक्षा आठ से लेकर के कक्षा बारह तक की ऑल सब्जेक्ट की किताबें NCERT की पढ़ सकते हैं, ठीक है, आठ से बारह तक की, ठीक। लेकिन अगर उनको और बेसिक कंप्लीट कंप्लीट करना है और अच्छे से पढ़ना है तो ये लोग भी चाहें तो छः से लेकर के बारह तक की पढ़ ले सकते हैं, कोई उसमें हर्ज नहीं है, ठीक है। किताब अगर आपको एक ज़्यादा पढ़ लेंगे तो आपका कोई नुकसान नहीं हो जाएगा, बल्कि कुछ फ़ायदा ही होगा, कुछ आपको ज्ञान ही प्राप्त होगा, ठीक है। तो इसलिए मतलब मैं एक मतलब बेसिक बता रहा हूँ कि मतलब जो आ, कितनी पढ़नी चाहिए, ठीक है। चूँकि क्या है ना कि जो आर्ट के बच्चे होते हैं तो वो थोड़ा सा उनका जो है जो भी है ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट होते हैं तो उनसे थोड़ा अटैचमेंट रहता है, उनको पता होता है, ठीक है। लेकिन जो साइंस के बच्चे होते हैं उन्होंने कभी नहीं पढ़ा है, तो उन्हें बेसिक से जानकारी लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक। ये तो दो चीज़ें अलग अलग हो गई, कैटेगराइज हो गया कि साइंस वाले सिक्स टू ट्वेल्व, आर्ट वाले एट टू ट्वेल्व, ठीक है। आर्ट वाले भी चाहें तो सिक्स टू ट्वेल्व पढ़ सकते हैं, कोई उस मतलब बाउंडेशन नहीं लगा है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। नहीं आप सोचे सर ने कहा था तो मतलब मैंने तो छोड़ दिया तो सर ने की बात कैसे मैं टाल सकता था, ऐसा नहीं। आपके पास समय है, आप पढ़ना चाहते हैं, आप इंटरेस्टेड हैं, आप बिल्कुल पढ़िए। अब बात आती है कि हम भैया जो है ओल्ड वाली NCERT पढ़ें या फिर नई वाली पढ़ें, अंतर क्या है दोनों में। कुछ लोग कहते हैं ओल्ड वाली बहुत अच्छी है, नई वाली बहुत बेकार है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। NCERT is NCERT. आप कोई जो आपको मिल जाए, अगर आपको ओल्ड मिल जाए आप ओल्ड पढ़िए, आपको न्यू मिल जाए आप न्यू पढ़िए, मतलब आप मतलब जो आपको किताब मिल, जो आपके सामने उपलब्ध हो जाए वही आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको मान लो किसी फ्रेंड के पास पुरानी उपलब्ध है, आप पुरानी पढ़ लीजिए। मान लो किसी वजह से कि पुरानी नहीं मिल रही है, आप क्या करोगे, आप क्या करोगे? मतलब NCERT दिल्ली जाओगे, भाई मेरे लिए पुरानी किताब लाओ, कोई मतलब नहीं, आप नहीं पढ़िए, ठीक है। एक कोई पुरानी नहीं मिल रही है, कोई दिक्कत नहीं, आप सारी नहीं पढ़िए, मैटर वही है, कंटेंट वही है, मटेरियल वही है, सब कुछ वही है, समझाने का तरीका, उनका लिखने का तरीका, सब कुछ वही है, ठीक है। तो इसलिए ओल्ड और न्यू आप कोई भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब बात ये आती है कि NCERT क्यों पढ़ा जाए। भाई हम जब तैयारी करते हैं तो मोटी मोटी किताबें पढ़ते हैं, जैसे पॉलिटी में आप जो है पढ़ते हैं कौन सी, बताइए कौन सी पढ़ते हैं, कमेंट करिए। पॉलिटी में आप जो सबसे आपकी अच्छी किताब है वो आप कौन सी पढ़ते हैं बताएँ। मोटी सी है, ठीक है। तो आ, जैसे आप एक तो हम उस किताब का नाम नहीं लेंगे जो मैं कहना चाह रहा हूँ, वो आप समझ गए होंगे कौन सी है। जैसे आप डी डी बसु एक पढ़ते हैं, ठीक है, सुभाष कश्यप आप पढ़ते हैं, ठीक है। और बताइए जो मोटी वाली किताब है जो सबसे ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं पी सी एस और आई ए एस वाले, मैं नाम नहीं बताऊंगा, आप लोग कमेंट करिए कौन सी किताब है वो। वो किताब बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा आप हिस्ट्री में पढ़ते हैं, जैसे कि आप विपिन चंद्रा पढ़ते हैं, स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं, है ना, बी एल ग्रोवर पढ़ते हैं, आर एस शर्मा पढ़ते हैं, ये किताबें हो गई। ज्योग्राफी में आप महेश बरनवाल पढ़ते हैं, डी आर खुल्लर पढ़ते हैं, ठीक है, बहुत सारी किताबें हैं। तो जब आप इतनी किताबें पढ़ लेते हैं तो फिर आपको NCERT पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है। देखिए क्या है, ये जो किताबें सारी हैं ना, ये आपका बेस मजबूत नहीं करती। जैसे कहते हैं ना कि आ, कोई मकान जब बनता है ना तो उसकी नींव भरी जाती है, और नींव जितनी मजबूत होती है ना, इमारत उस पर आप कितनी भी बड़ी खड़ी कर दो कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो जो किताबें ये सब है ना, जितने भी जितने विषय किताबें मैंने किताबें बताई हैं, जो किताबें हैं ये स्टैंडर्ड बुक्स, ये क्या करते हैं, ये आपके जो है नींव के ऊपर मकान बनाने का काम करती हैं। लेकिन अगर आपकी नींव कमज़ोर है, अगर आपकी नींव कमज़ोर है तो फिर उस जो है उस पर जो आप बिल्डिंग बना रहे हैं ना, वो बिल्डिंग कभी भी धराशायी हो सकती है। इसलिए नींव मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। तो जो NCERT किताब हमारी है ना, वो हमारी नींव यानी हमारा आधार, हमारा बेस बहुत मजबूत करती हैं। और जब हमारे पास NCERT का ज्ञान होगा, NCERT हमने पढ़ी रहेंगी पहले से, NCERT हमारा जो एकदम फाउंडेशन मजबूत कर देंगी, हमारा फंडामेंटल क्लियर कर देंगी, तो क्या होगा, फिर ऊपर हम चाहे कुछ भी करें, चाहे कोई भी किताब पढ़ लें, सब ठीक है। लेकिन जब तक आप NCERT नहीं पढ़ेंगे तब तक आप जब आगे किताबें पढ़ेंगे ना तो आपको लगेगा मतलब कि कुछ हो सकता कॉन्सेप्ट ही क्लियर ना हो रहा हो, कुछ समझ में ही ना आ रहा हो। ऐसा हो सकता है, किसी किसी के साथ हो सकता है, ज़रूरी नहीं सबके साथ हो। लेकिन अगर आप एक बार NCERT आप पढ़े रहेंगे और NCERT का आपने अध्ययन किया है तो फिर आपको आगे समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो ये किताबें हैं स्टैंडर्ड बुक्स, जो कंपटीशन वाली किताबें हैं, इनकी भाषा क्या एकदम से प्रोफेशनल भाषा है, आपको समझना पड़ेगा। लेकिन जो NCERT भाषा है ना, वो बहुत ही आसान है, बोलचाल की भाषा है, मतलब आम भाषा है वो। अब वो ऐसा क्यों है? क्योंकि सोचिए कि वो किताबें जो NCERT किताबें हैं ना, वो छोटे बच्चों के लिए बनाई गई हैं। अब सोचिए छः सात आठ का बच्चा है, ठीक है, उसके अंदर कितना दिमाग होगा, वो उस, उसके अंदर समझने की क्षमता कितनी होगी, बहुत कम, आपकी जितनी तो नहीं होगी, क्योंकि आप तो अभी समझदार हुए हैं, जब आप भी छोटे थे तो इतने समझदार तो नहीं रहे होंगे, ठीक है। तो उस बच्चे के समझने के लिए जो लेखक है वो उस लेवल तक गया है और उस लेवल पर जा करके तब उसने किताब लिखी है।
भाई देखिए, जिसने किताब लिखी है वो तो एक बड़ा राइटर है, बहुत ज्ञानवान है, बहुत नॉलेज है उसके अंदर, ठीक है। अब अगर वो अपनी भाषा में लिखेगा तो क्या वो अच्छा समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। लेकिन उस राइटर ने, उस लेखक ने उस बच्चे के लेवल पर जा कर के, उस बच्चे के आईक्यू तक जा कर के, और जिस जितनी उसकी बच्चे की सोचने समझने की क्षमता है उस लेवल पर पहुंच करके तब उस किताब की रचना की है, तब उस किताब को लिखा लिखा है। तो सोचिए कि कितने आसान और कितने सरल शब्दों का इस्तेमाल उस लेखक ने किया होगा। अब सोचिए कि जो किताब वो बच्चा जो छः सात आठ का बच्चा है, जो आपसे कम समझदार है, कम नॉलेज रखता है, वो उस किताब को समझ लेगा, तो सोचिए आप कितने जल्दी उन किताबों को समझ लेंगे। बिल्कुल कहानी के रूप में लिखी गई हैं, कहानी की तरह, मतलब बस पढ़ते जाइए, आपको कुछ कुछ करना ही नहीं है, बस पढ़ते जाइए पढ़ते जाइए, आपके दिमाग में एक पिक्चर, एक थीम बनता जाएगा कि हाँ ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, मतलब पूरी कहानी बनती जाएगी। कोई विषय आप ले लीजिए, और बहुत मज़ा आता पढ़ने में NCERT, ठीक है। बस आपको रुचि डेवलप करनी है, उसमें इंटरेस्ट डेवलप करना है, तो आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। फिर पढ़ते पढ़ते अगर आपको कोई बिंदु ऐसा मिल जाता है, लगता है कि परीक्षा के दृष्टि से ये इंपॉर्टेंट है, कॉपी पेन साथ में रखिए, तुरंत उसको नोट कर लीजिए, ठीक है। फला चैप्टर से आपने ये बिंदु नोट किए थे, ठीक है। तो हर चैप्टर से आप कोशिश करिए दस बारह पंद्रह लाइनें आप जरूर नोट करें, तो आप देखेंगे जब आपकी किताब खत्म होगी ना, तो अभी आठ दस पन्नों का आपको एक अच्छा खासा नोट्स बन जाएगा उस किताब का, ठीक है। इसी तरह हर किताब के साथ करेंगे तो अंत में आप देखेंगे तो आपके तीन चार नोट्स भरे होंगे NCERT, जिसको कहेंगे NCERT सार। तो NCERT सार ये निकला ना कि जो मार्केट में मिल रहा है वो है, वो तो NCERT उन्होंने वो तो कहीं से भी लिख दिया, ठीक है। जरूरी नहीं कि NCERT पढ़ के लिखा गया हो, लेकिन आप जो NCERT पढ़ के, मान लो आपने एक किताब पढ़ी, आपने एक उस किताब से पाँच पन्ने लिखे, ठीक है, आपने दस किताबें पढ़ी, आपने पचास पन्ने आपके हो गए, और समझिए कम से कम तीस चालीस किताबें हैं सब NCERT जो आपको पढ़नी है वो तीस से चालीस किताबें हैं सारे विषय, मतलब छः से आठ, छः से बारह तक की मिला के चालीस किताबों से कम नहीं होंगी सारे विषयों की मिला करके, ठीक है, वो आपको पढ़नी है। और NCERT पढ़ने में आपको कम से कम तीन से चार महीने चाहिए, जब आप बहुत मतलब कि अच्छे से पढ़ेंगे तब, ठीक है। बहुत जल्दी पढ़ें, मतलब पढ़ने की क्षमता आपकी है तो तीन महीने, नहीं तो आपके चार महीने, मतलब तीन साढ़े तीन चार महीने आपको NCERT पढ़ने में लग जाएगा। और ये सब किताबें पढ़ने के बाद जब आप जो है नोट्स आपका निकलेगा, समझो कम से कम तीन चार आपकी कॉपी भर जाएंगी, हम गारंटी देते हैं। आप हर टॉपिक से, हर जो है चैप्टर से कम से कम दस पंद्रह बिंदु जरूर नोट करिए, और वो देखिए वो आपका NCERT सार होगा। फिर आप जब कभी NCERT नहीं पढ़ना चाहते हैं, वो वाला आप पढ़ लेंगे ना, वो उतने उस चैप्टर के वो बिंदु, तो वो पूरे चैप्टर आपको याद आ जाएगा कि हाँ उस समय मैंने ये पढ़ा था और उस चैप्टर में ये ये था।
ये तरीका होता है। अब चूंकि बार बार तो आप NCERT नहीं पढ़ सकते हैं, हालांकि कम से कम दो से तीन बार तो NCERT को पढ़ना ही चाहिए, मतलब मेरे हिसाब से। और मैं तो कहना, मैं तो अभी भी जब भी मन करता है खाली है या कुछ भी आ, समझ में नहीं आ रहा है, कुछ भी मुझे लगता है, तो एक जो कोई भी किताब NCERT की, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स कुछ भी उठा लिया और उसी को पढ़ना शुरू कर दिया, बहुत मज़ा आता है अभी भी। और इतना अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, आप यकीन नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपने नहीं पढ़े आप पढ़ के देखिए, ठीक है, तो बहुत मज़ा आता है। और अगर जो चैप्टर आपने पढ़ लिया, जो कॉन्सेप्ट आपने देख लिया, जीवन भर आप वो कॉन्सेप्ट कभी भूल नहीं पाएंगे, ये मेरा दावा है। NCERT, वो NCERT में दम है, ठीक है। तो कोशिश करिए कि आप NCERT पढ़ पाएँ, ठीक है। और अगर आप सारी NCERT नहीं खरीद पाते तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जिस मित्र के पास, किसी के पास आपको जो NCERT मिल जाए उसे भैया कि तुमको दो दिन के लिए दीजिए, ठीक है। और एक किताब आराम से दो से तीन दिन में आप खत्म कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लाइए, उसकी पढ़ लीजिए, वापस कर दीजिए, फिर दूसरी लाइए, फिर पढ़ लीजिए। इस तरह से मतलब जरूरी नहीं कि आप जो है अब NCERT अगर आप सारी खरीदने जाएंगे तो कम से कम आपको दो तीन हज़ार रुपये तो खर्च करने ही पड़ेंगे, सोच लो, ठीक है। तो अगर आप ये खर्च कर सकते हैं तो अच्छी बात, नहीं कर सकते हैं <clears throat> तो मांग के काम चला लो, ठीक है। कोई किताब कहीं से नहीं मिल रही है, मार्केट में भी नहीं मिल रही, किसी के पास है तो उससे फोटो कॉपी करा लो। मतलब देखिए ऑप्शन बहुत सारे हैं पढ़ने के, और बहाने भी बहुत सारे होते हैं ना पढ़ने के कि सर हमको ये मिल ही नहीं रही है मार्केट में नहीं। अरे किसी के पास तो मिलेगी ना, नई पुरानी कोई भी होगी, फोटो कॉपी करवा लो, पढ़ लो, पढ़ के वापस कर दो, ठीक है। पढ़ना है अगर आपको तैयारी करनी है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक। तो NCERT का मतलब तो जो NCERT आप पढ़ लेंगे, जो आपका बेस मजबूत होगा, आपकी नींव मजबूत होगी, फिर इसके ऊपर आप किताबें पढ़ना चाहें पढ़ेंगे ना तो किताबें आपको बहुत जल्दी और बहुत आसानी से समझ में आएंगी, क्योंकि आपके सारे कॉन्सेप्ट, आपका सारा फंडामेंटल क्लियर है, पूरा क्रिस्टल क्लियर हो गया। अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, चाहे आप हिस्ट्री पढ़िए, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, साइंस, कुछ भी। और मैं कह रहा हूँ कि इकोनॉमिक्स की यानी कि अर्थव्यवस्था की समझिए NCERT तो रामबाण है। आप ऐसे कोई जो है उसकी इकोनॉमिक्स की किताब हुई, कोई से आप एस एन लाल पढ़िए, दत्ता सुंदरम पढ़ लीजिए, रमेश सिंह पढ़िए, मतलब बहुत कठिन भाषा है भाई। अर्थव्यवस्था तो अर्थव्यवस्था होती है, कठिन विषय है भी, ठीक है। और कुछ लिखी भी ऐसी किताबें गई हैं कि वो मतलब चूंकि स्टैंडर्ड बुक्स हैं, I S level की किताबें हैं सब, ठीक है। तो लेकिन NCERT अगर आप पढ़ लेंगे ना, मान लो आपने बेरोजगारी पढ़ लिया एक बार, मुद्रास्फीति अगर आपने NCERT से एक बार पढ़ लिया तो जीवन में कभी आप मुद्रास्फीति भूलेंगे नहीं, ये इतना दम है NCERT में, ठीक है। तो कोशिश करिए कि उनको आप पढ़ पाएँ, ठीक है। और अगर आप नहीं पढ़ पाते हैं तो फिर क्या कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जैसे हमारे जो नोट्स वगैरह है ना, तो वो भी NCERT बेस्ड हैं। तो हमारी पूरी टीम थी उस समय जब नोट्स बनाए गए थे, तो पूरी टीम थी, उन्होंने सारी NCERT का सार निकाला था, सारी स्टैंडर्ड बुक्स को कंपाइल किया और NCERT और उन सारी स्टैंडर्ड बुक्स को कंपाइल करके मर्ज करके फिर वो नोट्स बनाए गए थे, जो कि आप लोगों को दिए जाते हैं। बहुत सारे लोग पढ़ भी रहे हैं उसको, ठीक है। आपको भी अगर लेना है तो आप लोग इस पर संपर्क करके नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। वो भी NCERT बेस्ड हैं, ठीक है, और जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनको दोनों को मिला करके कंपाइल किए गए हैं, ठीक है। चूँकि लोकल किताबें हम कभी प्रेफर नहीं करते हैं, चाहे वो मैगजीन हो चाहे किताब हो, हमेशा स्टैंडर्ड ही पढ़ते हैं। हमारी जो चूँकि सबके लिए अलग एक टीम होती है ना, करंट के लिए अलग टीम है, जीएस के लिए अलग टीम है, हिंदी के लिए अलग टीम है, तो वो पूरा एकदम से स्टैंडर्ड काम करती है। जैसे अभी हिंदी की फाइल पर काम चल रहा है, ठीक है, तो हिंदी की फाइल हमारी जो पहले थी करीब 50-60 पेज की थी, अब हमने उसको 200 पेज का किया है, ठीक है। मतलब अब हमने कुछ भी छोड़ा ही नहीं है। जैसे कि जो आप पढ़ते होंगे पृथ्वीनाथ पांडे, है ना, हरदेव बहारी, वासुदेवनंदन प्रसाद, सुशील कुमार, ये सब जो स्टैंडर्ड किताबें हैं, मानक किताबें हिंदी की, तो उन सारी हिंदी का किताबों को हमने निचोड़ ही निकाल लिया, पूरा एकदम कंपाइल कर दिया। आप कोई भी आप शब्द खोजें किसी किताब में आपको मिले ना कि वो, वो हमारे नोट्स में ज़रूर होगा। तो ये मतलब ऐसा हमने हिंदी का नोट्स बनाया है कि मतलब वो समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा हो, मुख्य परीक्षा हो या कोई परीक्षा हो, वो नोट्स एकदम से सटीक साबित होगा, रामबाण है, मतलब कुछ भी छूटा ही नहीं है उसमें, ठीक है। उस पर काम चल रहा है, जल्दी ही बनेगा तो आप लोग को मिल जाएगा। तो भाई NCERT आप लोग कोशिश करके ज़रूर पढ़िएगा। अगर आप नहीं पढ़ पाते हैं, अगर आप मान लो कहीं ग्रामीण क्षेत्र में हैं, हाउस वाइफ हैं, जॉब में इतना समय आपके पास नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग हमारे नोट्स पढ़ लीजिए, ये भी आपके काफ़ी काम के हैं, NCERT बेस्ड हैं और सारी स्टैंडर्ड बुक को कंपाइल करके बनाए गए हैं, ठीक है। लेकिन नई पुरानी कोई भी हो, आप कोई दिक्कत नहीं, बस NCERT लिखा हो वो पढ़ लीजिए, ठीक है, मच बेटर, वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब में मैटर एक जैसा है, इसे कंफ्यूज मत होइएगा और बस तैयारी जारी रखिए अपनी, ठीक है। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।